नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की ख़बर। मैं हूं आपके साथ रागिनी सिंह। रुक करेंगे खबरों की ओर, लेकिन उससे पहले हेडलाइंस पर एक नजर। मैनपुरी में खत्म हुआ मतदान, सपा ने मतदान में छेड़खानी को लेकर लगाया आरोप। मुख्यमंत्री योगी ने किया विधान भवन के नवीनीकृत कॉरिडोर का उद्घाटन, विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना रहे मौजूद। रामपुर में मतदान के दौरान आजम खान की हुई बहस, बहस का वीडियो हुआ वायरल।
Enter one two three next news. Q.
Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने आज राज्य के विधान भवन के नए कॉरिडोर का उद्घाटन किया। इस दौरान मुख्यमंत्री ने नवीनीकृत कॉरिडोर का निरीक्षण भी किया। इस खास मौके पर सीएम के साथ विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना, वित्त एवं संसदीय कार्य मंत्री सुरेश खन्ना और मौजूद रहे। वहीं अन्य मान, माननीय मंत्री, सदस्यगण, अधिकारी, कर्मचारी और अन्य गणमान्य व्यक्ति भी मुख्यमंत्री के साथ मौजूद रहे।
Enter one two three next news. Q.
Uttar Pradesh के इकहत्तर जिलों में जीएसटी की 248 टीमों ने आज ताबड़तोड़ छापेमारी की। जीएसटी की टीमों ने अलग अलग प्रतिष्ठानों में ये छापेमारी की। टैक्स चोरों के खिलाफ यूपी में जीएसटी की पहले भी बड़ी कार्रवाई होती आई है, लेकिन आज इकहत्तर जिलों के 248 जगहों पर यह कार्रवाई अब तक की सबसे बड़ी छापेमारी में से एक मानी जा रही है। इस कार्रवाई में पुलिस बल के साथ वित्त विभाग, राजस्व, खुफिया महानिदेशालय और अन्य विभाग अधिकारी शामिल रहे।
Enter one two three next news. Q.
Lucknow में निर्वाचन आयोग के बाहर सुरक्षा बढ़ाई गई। निर्वाचन आयोग के जनपथ स्थित कार्यालय पर पीएसी तैनात की गई। आज मैनपुरी, रामपुर और खतौली में मतदान के दौरान कई बार चुनाव धांधली का सपा ने लगातार विरोध करती नजर आई। वहीं सुरक्षा के मद्देनजर निर्वाचन आयोग कार्यालय पीएसी तैनात की गई।
Enter one two three next news. Q.
Bareilly के सिविल लाइन में बिजली के खंभे पर चढ़कर लाइट का काम कर रहे मजदूर की करंट लगने से मौत हो गई। युवक के गिरने के बाद बिजली अधिकारी युवक को बचाने की बजाय युवक को छोड़कर मौके से फरार हो गए। अधिकारी के नौ दो ग्यारह होने के बाद वहां लोगों का हुजूम जमा हो गया और पुलिस ने आनन फानन में मृत व्यक्ति के शरीर को एम्बुलेंस से पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया और जांच में जुट गई।
Enter one two three next news. Q.
All India Muslim जमात के राष्ट्रीय अध्यक्ष मौलाना शहाबुद्दीन रिजवी बरेलवी ने अहमदाबाद की जामा मस्जिद के इमाम मौलाना शब्बीर अहमद के बयान का समर्थन करते हुए कहा कि शरीयत मुस्लिम महिलाओं को गंदी राजनीति करने से रोकती है। मौजूदा दौर की माफ कीजिएगा, मौजूदा दौर की चुनावी राजनीति से मुस्लिम महिलाओं को बचना चाहिए। आपको बता दें कि जिस बयान का उन्होंने समर्थन किया उसमें जामा मस्जिद के इमाम ने कहा था कि मुस्लिम महिलाएं टिकट लेकर इलेक्शन न लड़ें। क्या कुछ कहा है मौलाना शहाबुद्दीन ने, आइए आपको सुनाते हैं।
Enter one two three next news. Q.
Bhajpa के प्रतिनिधिमंडल ने मुख्य निर्वाचन अधिकारी से मुलाकात कर सपा पर उपचुनाव में फर्जी मतदान करने का आरोप लगाया और ज्ञापन भी सौंपा। प्रदेश के सहकारिता मंत्री जेपीएस राठौर के नेतृत्व में भाजपा के प्रतिनिधिमंडल ने मुख्य निर्वाचन अधिकारी अजय शुक्ला से मुलाकात की और सपा पर रामपुर व मैनपुरी में फर्जी मतदान करने का आरोप लगाया।
Enter one two three next news. Q.
Moradabad के थाना सिविल लाइंस इलाके की पौष कॉलोनी में बन रही बिल्डिंग पर काम कर रहे दो मजदूरों के हाई टेंशन लाइन की चपेट में आकर तीसरी मंजिल से गिरकर घायल होने की घटना से इलाके में हड़कंप मच गया है। दोनों मजदूरों को गंभीर हालत में एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया। दोनों को लाइफ सपोर्ट सिस्टम पर रखा गया है।
Enter one two three next news. Q.
बाबा के बुलडोजर की एक और बड़ी कार्रवाई सामने आई कानपुर के रावतपुर थाना क्षेत्र से, जहां तालाब की जमीन पर बुलडोजर चलवाते हुए योगी सरकार ने भूमाफियाओं के हौसलों को फिर नाकाम किया है। जानकारी के मुताबिक सरकारी तालाब पाटकर भूमाफियाओं ने प्लॉटिंग की थी उस जमीन पर, वहीं जहां पर केडीए की तहसीलदार संग मिलकर पुलिस फोर्स ने अतिक्रमण को ध्वस्त कर दिया था। आपको बता दें कि बीस हजार रुपए गज के हिसाब से लोगों ने वहां पर रजिस्ट्री कराई थी और इस तरह मिलीभगत से सरकारी जमीन की रजिस्ट्री कराई गई थी।
Enter one two three next news. Q.
Uttar Pradesh की राजधानी लखनऊ में कार चढ़ाकर हुई हत्या का लखनऊ पुलिस ने खुलासा कर दिया है। खुलासा करते हुए लखनऊ पुलिस ने तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया। घटना में एक युवक की मौत हुई थी, जबकि दो अन्य गंभीर रूप से घायल हुए, जिनका इलाज अस्पताल में किया जा रहा है। पुलिस पूछताछ में आरोपियों ने बताया कि गाड़ी टच होने के बाद कहा सुनी हुई, जिसके बाद तैश में आकर आरोपी युवक ने एक्सयूवी 500 से तीनों को रौंद दिया। घटना में प्रयुक्त गाड़ी भी पुलिस ने बरामद की है।
Enter
तो हमें जो जानकारी मिली है इसके हिसाब से साहिल सोनकर विरुद्ध अलग अलग थाना क्षेत्र में नौ मुकदमे हैं और अनुज गुप्ता और ऋषभ श्रीवास्तव के ऊपर तीन तीन मुकदमे हैं। हम लोग अभी और जांच पड़ताल कर रहे हैं, इनका क्या आपराधिक इतिहास है, इनका क्या बैकग्राउंड है और जो भी उचित कार्रवाई होगी, जो भी सख्त से सख्त कार्रवाई होगी, हम इस हम इसको अमल।
शाहजहांपुर के नेशनल हाईवे पर उस समय हड़कंप मच गया जब छह गाड़ियां आपस में टकरा गईं। इस हादसे में ट्रक चालक समेत छह लोग घायल हो गए। घायलों को मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया। इस घटना के बाद से नेशनल हाईवे पर जाम लग गया, जिसके चलते तीन घंटे तक हाईवे पर जाम लगा रहा। इस दौरान कई बसों को को डाइवर्ट कर उन्हें शहर से निकाला गया। बताया जा रहा है कि कोहरे के चलते छह गाड़ियां आपस में टकरा गईं।
आगे बस खड़ी हुई थी, बस के पीछे हमने रोक ली, हमारे पीछे कार वाले ने और रोक ली, पीछे से ट्रक के ब्रेक नहीं लगी, उसने मार दी।
हाँ। कितनी गाड़ियाँ टकराई इससे?
इससे दो गाड़ियाँ ये टकराई और एक आगे टकराई ये गाड़ी।
तीन गाड़ियाँ टकराई छः।
हाँ तीन गाड़ी लगी।
क्या वजह थी? कोहरा था क्या?
हाँ कोहरे की वजह से।
श्रावस्ती जिलाधिकारी नेहा प्रकाश ने एक्शन में आते ही ब्लॉक हरिहरपुर रानी गोदाम थान धान क्रय केंद्र का औचक निरीक्षण किया। वहीं उनके द्वारा अचानक किए गए इस औचक निरीक्षण से गोदाम प्रभारी समेत कर्मचारियों में काफी हड़कंप मच गया। इस दौरान उनके साथ कई विभागीय अधिकारी भी मौजूद रहे। निरीक्षण के दौरान सामने आई कमियों पर डीएम ने कड़ा रूप अपनाते हुए गोदाम प्रभारी को सख्त निर्देश दिए। वहीं धान बेचने आए किसानों से भी डीएम ने बातचीत की।
Anchor one two three binder. Q.
फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहिए आज की खबर के साथ।